Hello good evening friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel cdp_queen_himanshi_mam पर। आप हमारे साथ कर रहे हैं अपनी CTET के लिए मैथ्स PEDAGOGY की क्लासेस। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। पहला प्रश्न है, एक संख्या का दशमलव निरूपण समझने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व जानकारी का ज्ञान होना चाहिए? ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन दिया गया पहला योग, दूसरा है व्यवकलन, तीसरा है स्थानीय मान और चौथा है गुणा। तो आंसर कीजिए सभी लोग, एक संख्या का दशमलव निरूपण समझने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व जानकारी का ज्ञान होना चाहिए? सभी लोग एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए और अपने सभी साथी मित्रों को जोड़ लीजिए। उसके बाद में अपनी आज की बेहतरीन क्लास करते हैं। आज की क्लास में क्वेश्चन है बीस और बीसों के बीस क्वेश्चन एग्जाम में आने की काफ़ी ज़्यादा समय आपको आने वाले एग्जाम में देखने को मिले यही क्वेश्चन। तो इसका जो लोग कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी उनका सही हो जाएगा। स्थानीय मान इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन है, बच्चों को भिन्न की संकल्पना पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से क्या अत्यंत उपयुक्त है? पहला ऑप्शन दिया गया है कीजिए नयन छड़ें, दूसरा है गिनतारा, तीसरा है जियो बोर्ड और चौथा है संख्या चार्ट। तो सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर दो का। सारे के सारे क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन है, आप लोग लगातार बने रहिए और बीस क्वेश्चन तक चलिए हमारे साथ में। सारे के सारे क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में। इस प्रकार के क्वेश्चन आज की क्लास में हम आपको करवा रहे हैं जो आने की उम्मीद रखते हैं PEDAGOGY में। तो बताइए, बच्चों को भिन्न की संकल्पना पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से क्या अत्यंत उपयुक्त है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। क्या हो जाएगा? कीजिए नयन जो छड़े हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन इसका। अगला क्वेश्चन है, गणित की प्रकृति के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो आपको बताना है कौन सा कथन सत्य नहीं है। यहाँ पे निगेटिव आंसर बताना है आपको। तो आंसर छाटिए, निगेटिव आंसर कौन सा इसमें हो जाएगा। सभी लोग आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर तीन का। पहला ऑप्शन दिया गया है, गणित में विचारों के सही संचारण के लिए विशेष शब्दावली का प्रयोग होता है। दूसरा ऑप्शन है, गणितीय ज्ञान की संरचना में तर्क कौशल महत्वपूर्ण है। तीसरा ऑप्शन दिया गया है, गणितीय संकल्पनाओं की प्रकृति श्रेणीबद्ध है। चौथा ऑप्शन दिया गया प्राथमिक स्तर पर गणित प्रत्यक्ष है और कल्पना की आवश्यकता नहीं है। तो आपको बताना है निगेटिव आंसर पूछा गया है नहीं, तो यहाँ पर भी नहीं दिया गया, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर जहाँ पे नहीं दिख जाए और निगेटिव क्वेश्चन हो और नि-, और निगेटिव ही आंसर लग जाए तो आपको वहीं पर टिक कर देना है तुरंत। आगे है, निम्नलिखित कथनों में से किसमें संख्या तीन का योग क्रमसूचक भाव में हुआ है? पहला है, इस डिब्बे में तीन पेंसिलों के कई समूह हैं। दूसरा है, मैं इस इमारत की तीसरी मंजिल पर रहता हूँ। तीसरा है, इस घर में तीन कमरे हैं। चौथा है, प्रत्येक समूह में तीन टीम सदस्य हैं। तो आपको बताना है इनमें से किसमें संख्या तीन का योग क्रमसूचक भाव में हुआ है। क्वेश्चन नंबर चार का सभी लोग आंसर करिए एक बार।
क्रमसूचक भाव में जो है तीन संख्या का हुआ है ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा टू। क्या हो जाएगा? मैं इस इमारत की तीसरी मंजिल पर रहता हूँ। बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर टू। इस प्रकार के क्वेश्चन आपको लगातार देखने को मिल रहे हैं, पिछले दो तीन सालों से लगातार क्वेश्चन बन रहा है इससे मिलता जुलता। अगला क्वेश्चन है, कौन सा कार्य अध्यापक से संबंधित नहीं है? आपको बताना है, ये ऑप्शन दिए गए इनमें से ऐसा कौन सा कार्य है जो अध्यापक से संबंधित नहीं है? तो इसका आंसर कीजिए एक बार सभी लोग क्वेश्चन नंबर पाँच का। पहला ऑप्शन दिया गया योजना, दूसरा है मार्गदर्शन, तीसरा है शिक्षण और चौथा है बजट बनाना। तो योजना, मार्गदर्शन और शिक्षण ये सब टीचर के कार्य हैं, लेकिन बजट बनाना टीचर का कार्य नहीं होता, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बालकों को कम से कम बताना चाहिए एवं उन्हें अधिक से अधिक स्वयं सोच निकालने के लिए प्रेरित करना चाहिए, सिद्धांत लागू होता है। निगमन विधि, ह्यूरिस्टिक विधि, आगमन विधि या फिर प्रोजेक्ट विधि। तो आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर छः का, बालकों को कम से कम बताना चाहिए और उन्हें अधिक से अधिक स्वयं सोच निकालने के लिए प्रेरित करना चाहिए, ये सिद्धांत है ह्यूरिस्टिक विधि। किसका है? ह्यूरिस्टिक विधि का है। ऑप्शन नंबर टू सही आंसर हो जाएगा इसका। सभी लोग साथ में बने रहिए और सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए। जो लोग चैनल पर नए जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को सभी लोग लाइक कर लीजिए। फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो जल्दी जल्दी एक बार सेशन को शेयर कीजिए आप लोग, सभी लोगों को जोड़ लीजिए। फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है अगला, वैज्ञानिक विधि पर आधारित उपयुक्त विधि है। आपको बताना है इनमें से कौन सी विधि ऐसी है जो वैज्ञानिक विधि पर आधारित विधि है। पहला है प्रायोजन विधि, दूसरा है निगमन विधि, तीसरा है अधिगम अनुभव कितने प्रभावी रहे और चौथा है उपयुक्त सभी। तो बताना है इनमें से वैज्ञानिक विधि पर आधारित उपयुक्त विधि कौन सी हो जाएगी। आंसर कीजिए सभी लोग इसका आंसर बताइए एक बार क्या हो जाएगा इसका। तो इसका जो लोग कर रहे हैं ऑप्शन नंबर फोर उनका सही आंसर हो जाएगा। वैज्ञानिक विधि पर आधारित उपयुक्त विधि है प्रायोजन विधि, निगमन विधि और अधिगम अनुभव कितने प्रभावी रहे, यानी कि ये तीनों के तीनों ही सही आंसर हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा उपयुक्त सभी वैज्ञानिक विधि पर आधारित विधियां हैं ये। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत प्रायोजना विधि का नहीं है? अब की बार बताना है इनमें से कौन सा सिद्धांत प्रायोजना विधि का नहीं है। पहला है क्रियाशीलता, दूसरा है वास्तविकता, तीसरा है मूल्यांकन और चौथा है उपयोगिता। तो बताइए इनमें से कौन सा ऐसा सिद्धांत है जो प्रायोजना विधि का नहीं है। सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर आठ का। लगातार इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने के मिल रहे हैं PEDAGOGY के, तो लगातार क्लास में बने रहिए अंतिम अंतिम क्वेश्चन तक। बीस ही क्वेश्चन है, बारह से तेरह मिनट की क्लास है सिर्फ, तो स्किप मत कीजिएगा इसको, बीच में आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहने वाली क्लास। क्वेश्चन नंबर आठ का जो लोग ऑप्शन नंबर थ्री कर रहे हैं उनका सही आंसर है, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, क्या हो जाएगा? मूल्यांकन। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है जिस विधि से पहले उदाहरण बाद में नियम बताए जाते हैं वह है। आपको बताना है ऐसी कौन सी विधि है जिसमें पहले उदाहरण और बाद में नियम बताए जाते हैं। तो आंसर करेंगे सभी लोग क्वेश्चन नंबर नौ का। कई बार आपको हम पढ़ा चुके हैं इस प्रकार के विधि, यानी इस प्रकार के क्वेश्चन भी। क्वेश्चन नंबर नौ में आप लोग बताइए क्या हो जाएगा, क्या वो आगमन की विधि है जिसमें पहले उदाहरण बताए जाते हैं बाद में नियम, और क्या वो निगमन की विधि हो गया? ऑप्शन नंबर टू है निगमन की विधि। आपको बता दें कि निगमन की विधि में पहले नियम बताए जाते हैं, पहले नियम और बाद में एग्जाम्पल बताए जाते हैं, यानी ये चलती है नियम टू एग्जाम्पल की ओर, और आगमन जो विधि है ये चलती है एग्जाम्पल टू रूल की ओर, यानी ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। आगमन विधि जो है ये पहले उदाहरण बाद में नियम बताए जाते हैं इसके अंतर्गत। तो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है जिस विधि से पहले नियम बाद में उदाहरण बताए जाते हैं वह है। तो अभी आपको हमने बताया है ऐसी कौन सी विधि है जिसमें पहले नियम और बाद में उदाहरण बताए जाते हैं। आंसर करिए सभी लोग, आगमन विधि, निगमन विधि, समस्या विधि या फिर ह्यूरिस्टिक विधि। ऐसी कौन सी विधि हो जाएगी, सभी लोग आंसर करेंगे। जो रूल टू एग्जाम्पल चलती है तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, क्या हो जाएगा? पहले नियम और बाद में उदाहरण के लिए चलती है निगमन विधि, यानी ऑप्शन नंबर टू सही है इसका। पहले नियम आता है और बाद में एग्जाम्पल आता है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर टू। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है वास्तविक ज़िंदगी से गणित का संबंध बनाने के लिए और अंतर विषयों को विकसित करने के लिए निम्नलिखित में से किस मूल्यांकन योजनाओं का उपयोग किया जा सकता है। तो सभी लोग को आंसर पढ़िए एक बार, क्वेश्चन को देखिए, आंसर पढ़िए और बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसका आंसर कीजिए सभी लोग क्वेश्चन नंबर ग्यारह का। बताइए वास्तविक ज़िंदगी से गणित का संबंध बनाने के लिए और अंतर विषयों को विकसित करने के लिए निम्नलिखित में से किस मूल्यांकन योजनाओं का उपयोग किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का पहला ऑप्शन है क्षेत्रीय भ्रमण, मौखिक परीक्षा, ड्रिल पत्रक, या फिर दूसरा ऑप्शन है सर्वेक्षण परियोजना और जांच सूची, तीसरा है क्षेत्रीय भ्रमण, मौखिक परीक्षा, जांच सूची, चौथा ऑप्शन है क्षेत्रीय भ्रमण, सर्वेक्षण और परियोजना। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, क्षेत्रीय भ्रमण, सर्वेक्षण और परियोजना। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है गणित के कक्षा कक्ष में दृष्टिबाधितों के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग शिक्षा साधनों के रूप में किया जा सकता है। तो पहला है टेलर का गिनतारा, भिन्न का किट और संख्या चार्ट। दूसरा ऑप्शन है संख्या चार्ट, कंप्यूटर, जियो बोर्ड। तीसरा ऑप्शन है टेलर का गिनतारा, कंप्यूटर, जियो बोर्ड और लास्ट चौथा ऑप्शन है कंप्यूटर, संख्या चार्ट, जियो बोर्ड। तो आपको आंसर करना है क्वेश्चन नंबर बारह का। इनमें से कौन सा आंसर हो जाएगा सही, सभी लोग आंसर करेंगे एक बार क्वेश्चन नंबर बारह का।
इसका जो लोग कर रहे हैं ऑप्शन नंबर थ्री, उनका सही आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा इसमें? टेलर का गिनतारा, कंप्यूटर और जियो बोर्ड, यानी ऑप्शन नंबर थ्री आंसर है इसका। गणित की कक्षा कक्ष में दृष्टिबाधितों के लिए टेलर का गिनतारा, कंप्यूटर, जियो बोर्ड शिक्षा साधनों के रूप में इनका सबका प्रयोग किया जा सकता है दृष्टिबाधितों के लिए। आगे देखते हैं, एक अच्छा गणितज्ञ होने के लिए डॉट डॉट होता है। अब आपको बताना है कि एक अच्छा गणितज्ञ होने के लिए क्या जरूरी होता है। पहला है सवालों के उत्तर देने की तकनीक में निपुणता हो, दूसरा है अधिकतर सूत्रों को याद करना, तीसरा है बहुत जल्दी सवालों को हल करना, चौथा ऑप्शन है सभी अवधारणाओं को समझना, लागू करना और उनमें संबंध बनाना। तो आपको आंसर करना है एक अच्छा गणितज्ञ होने के लिए इनमें से क्या जरूरी है। क्वेश्चन नंबर तेरह का सभी लोग आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर तेरह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, सभी अवधारणाओं को समझना, लागू करना और उनमें संबंध बनाना, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर फोर। आगे देखते हैं, गणित विषय को सभ्यता व संस्कृत का दर्पण किस गणितज्ञ ने बताया है? गणित विषय को सभ्यता व संस्कृत का दर, दर्पण किस गणितज्ञ ने बताया है? आंसर करना है आपको हागबेन, न्यूक्लिड, प्लेटो या फिर अरस्तु। तो सभी लोग आंसर कीजिए एक बार। गणित विषय को सभ्यता व संस्कृत का दर्पण किस गणितज्ञ ने बताया है? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, हागबेन ने कहा था गणित को सभ्यता व संस्कृत का दर्पण। आप लोग इसको याद रखना। किसने कहा था? हागबेन ने कहा है गणित को सभ्यता व संस्कृत का दर्पण। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गणित से संबंधित सिद्धांत शिरोमणि पुस्तक के लेखक कौन है? इनमें से आपको बताना है। दो ऑप्शन दिए गए हैं, एक है महावीराचार्य, दूसरा तो बताइए गणित से संबंधित सिद्धांत शिरोमणि पुस्तक के लेखक कौन हो जाएंगे? क्वेश्चन नंबर सोलह का आंसर कीजिए सभी लोग। तो इसका हो जाएगा आंसर नंबर टू, क्या हो जाएगा? भास्कराचार्य द्वितीय जो हैं ये सिद्धांत शिरोमणि पुस्तक के लेखक हैं। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह है, गणित की कक्षा में मंद बुद्धि या तीव्र बुद्धि दोनों तरह के छात्रों को अभ्यास कार्य में व्यस्त रखने के लिए या फिर रहने के लिए शिक्षक को किस क्रम में अभ्यास करवाना चाहिए? ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन दिया गया है अज्ञात से ज्ञात की ओर, दूसरा दिया गया है सरल से कठिन की ओर, तीसरा ऑप्शन है कठिन से सरल की ओर और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का सभी को आंसर करना है कि अगर आपकी क्लास में मंद बुद्धि और तीव्र बुद्धि दोनों प्रकार के बालक एक साथ बैठे हैं तो उन दोनों को व्यस्त रखने के लिए आपको किस प्रकार का अभ्यास करवाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सत्रह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, सरल से कठिन की ओर अभ्यास देना है आपको। सरल जो अभ्यास रहेगा उसके अंदर मंद बुद्धि वाले और जो कठिन रहेगा उसके अंदर तीव्र बुद्धि वाले बालक व्यस्त रहेंगे। आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह है, गणित के किस शाखा के शिक्षण का परम उद्देश्य है कि छात्रों को सावधानीपूर्वक तर्क करने की सक्रिय शक्ति का परीक्षण? तो ऑप्शन देखिए, अंकगणित, बीजगणित, ज्यामितीय या फिर उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर अठारह का सभी लोग बताइए क्या हो जाएगा सही आंसर बताइए इसका। गणित के किस शाखा के शिक्षण शिक्षण का परम उद्देश्य है कि छात्रों को सावधानीपूर्वक तर्क करने की सक्रिय शक्ति का परीक्षण? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा थ्री, ज्यामिति हो जाएगा इसका सही आंसर, ऑप्शन नंबर थ्री ज्यामिति। अगला क्वेश्चन है, खेल प्रकृति को शिक्षा देने का साधन है और बालक की शिक्षा उसकी प्रकृति के अनुसार होनी चाहिए, उपरोक्त कथन किसके द्वारा कहा गया? सभी लोग बताएंगे। उपरोक्त कथन जो है, खेल प्रकृति को शिक्षा देने का साधन है और बालक की शिक्षा उसकी प्रकृति के अनुसार होनी चाहिए, किसका कथन है ये? क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सभी लोग आंसर कीजिए एक बार। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का हो जाएगा option number one Montessori, option number one जिन्होंने किया उनका सही आंसर हो जाएगा मांटेसरी का कथन है ये कि खेल प्रकृति को शिक्षा देने का साधन है और बालक की शिक्षा उसकी प्रकृति के अनुसार होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन है, किसी समीकरण के एक और एक ओर से कोई संख्या दूसरी ओर जाने में उसका चिन्ह क्या हो जाता है? तो सभी लोग आंसर कीजिए इसका। किसी समीकरण के एक ओर से दूसरी ओर जब संख्या जाती है तो उसका चिन्ह क्या हो जाता है? बदल जाता है, वही रहता है या फिर इनमें से कोई भी नहीं? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, क्या हो जाएगा? जब किसी समीकरण के एक ओर से दूसरी ओर कोई संख्या जाती है तो इसका चिन्ह परिवर्तित या फिर बदल जाता है। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर है। आप लोगों को बताना है कमेंट बॉक्स में कि आज की हमारी क्लास आपको कैसी लगी। सारे के सारे क्वेश्चन आपको वही करवाए गए हैं जो एग्जाम में बनने की संभावना है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक कर लेंगे और जितने भी लोग नए चैनल पर जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए बहुत बड़ी Playlist बन चुकी है जहां से क्वेश्चन आने की बहुत संभावना है। मैथ्स PEDAGOGY, हिंदी PEDAGOGY और EVS की PEDAGOGY की सभी की सभी क्लासें पड़ी हुई हैं। अगर आपने पढ़ लिया जा करके तो सभी के सभी हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपको यहीं से मिलने की उम्मीद है। फिलहाल अभी के लिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। बाय बाय। अपनी तैयारी को लगातार जारी रखिए।